नमस्कार, कैसे हैं आप? लालू प्रसाद यादव भारतीय राजनीति के अनोखे राजनेता हैं। लालू सजायाफ्ता अपराधी हैं, एक नहीं चार चार मामले, फिर भी MEDIA की सुर्खियों में रहते हैं। लालू प्रसाद यादव अपने बेटे के करियर बनाने के लिए लगातार जद्दोजहद में, लेकिन इस कदर करियर बना रहे हैं कि लालू संभवतः पहले नेता हैं जो अपने पूरे परिवार को तबाह कर। लालू प्रसाद यादव का बरबोलापन ही उनकी ताकत है, तो क्या यही उनकी बर्बादी का कारण भी बन रहा है? लालू प्रसाद यादव महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई में India, जिसे घमंडिया गैंग कह रहे हैं भारत के प्रधानमंत्री, उस बैठक में शामिल होने से पहले फिर एक बार विवादित बयान दे दिया है। लालू यादव ने भारत के प्रधानमंत्री के नरेटी पर चढ़ने की बात, मतलब उसकी हत्या कर देने, मार देने की बात। कायदे से लालू के ऊपर एफआईआर दर्ज होनी चाहिए। बेटे की उपस्थिति में मुंबई जाने से पहले लालू ने क्या कहा, जरा सुनिए।
मुंबई में narendra modi के नट्टी पर चढ़ने जा रहे हैं हम लोग आज का दिन। narendra modi के नट्टी पर पकड़े हुए हैं, एकदम हटाना है।
जी, नरेटी पर चढ़ना मतलब साफ होता है कि गला दबा देना, मार देना, टेटुआ दबा देना। और भारत के प्रधानमंत्री के लिए ये बात वो व्यक्ति कह रहा है जो सजायाफ्ता अपराधी। ये वो व्यक्ति कह रहा है जो सुप्रीम कोर्ट में अभी दो दिन पहले ही गिड़गिड़ा कर आया। दरअसल cbi लालू यादव को गिरफ्तार करना चाहती है, उसे फिर जेल भेजना चाहती है। cbi का मानना है कि लालू प्रसाद यादव बीमारी के नाम पर जेल से बाहर आए, जमानत पाए, अब ये बिल्कुल दुरुस्त हैं, ये खुद कह रहे हैं। सुनिए लालू ने पटना की बैठक में क्या कहा था।
सभी साथीगण, बहुत दिन के बाद आप लोगों से इलाज के बाद बात हो रही है, प्रेस को संबोधित कर रहे हैं। अब पूरी तरह से फिट हो गए हैं, अब बढ़िया से फिट कर देना है narendra modi को, भाजपा को।
जी, laluprasadyadav ने कहा था कि वो बिल्कुल दुरुस्त हैं, तंदुरुस्त हैं, वो ठीक हो चुके हैं, अब वो मोदी को ठीक कर देंगे। उनका यही बयान भारी पड़ गया और उसके बाद प्रधानमंत्री मोदी ने जयघोष करके कहा था कि 20 लाख करोड़ के भ्रष्टाचार की गारंटी वाले एक हो गए। सुना था ना आपने प्रधानमंत्री को?
अगर कोई गारंटी है इनकी तो एक ही गारंटी है और वो गारंटी है घोटालों की गारंटी। अब देश को तय करना है क्या ये घोटालों की गारंटी को देश स्वीकार करेगा? देश स्वीकार करेगा? लेकिन दोस्तों, मैं आपके बीच में से पल करके बड़ा हुआ हूं, आपसे साथ काम करते करते आपने मुझे यहां पहुंचाया है, तो आज मैं भी एक गारंटी देना चाहता हूं। दे दूं? दे दूं? दे दूं? अगर उनकी घोटाले की गारंटी है तो मोदी की भी एक गारंटी है। और मेरी गारंटी है हर घोटालेबाज पर कार्रवाई की गारंटी, हर चोर लुटेरे पर कार्रवाई की गारंटी। जिसने गरीब को लूटा है, जिसने देश को लूटा है, उसका हिसाब तो हो करके रहेगा। आज जब कानून का डंडा चल रहा है, जब जेल की सलाखें सामने दिख रही है, तब जाकर के ये जुगलबंदी हो रही है।
जी, प्रधानमंत्री ने कहा था कि इन सबको एक एक करके अंदर भेजा जाना है और इन्होंने कहा कि जो जिनके पास जेल का अनुभव है उनके पास जाकर लोगों ने बैठक किया था। ये कटाक्ष प्रधानमंत्री मोदी का सीधे laluprasadyadav को लेकर के था।
और लालू यादव किसी बरबोलेपन के बाद cbi सुप्रीम कोर्ट गई। cbi की दलील थी कि लालू बैडमिंटन कोर्ट में जाकर के बैडमिंटन खेलते हैं, क्योंकि हर कोई जानता कि बैडमिंटन एक थकाऊ खेल है, एनर्जेटिक खेल है। लालू फुदक फुदक कर कूद कूद करके इस बुढ़ापे में बैडमिंटन खेल रहे थे, बिल्कुल दुरुस्त। लालू खुद मान रहे हैं कि दुरुस्त हैं, उन्होंने खुद माना, आपने खुद ही वीडियो में सुना।
सभी साथीगण, बहुत दिन के बाद आप लोगों से इलाज के बाद बात हो रही है, प्रेस को संबोधित कर रहे हैं हम लोग। अब पूरी तरह से फिट हो गए हैं, अब बढ़िया से फिट कर देना है narendra modi को, भाजपा को।
तो फिर लालू यादव के लिए जब सुप्रीम कोर्ट गई cbi यह कहने के लिए कि लालू मैक्सिमम समय पहले भी जेल में के बदले अस्पताल में रहे हैं, जब उन्हें जेल होती है तो अस्पताल चले जाते हैं और बाद में फिर बीमारी का बहाना बना करके वो जेल से छुटकारा पा लेते हैं कि उन्हें बहुत बड़ा ऑपरेशन कराना है। लालू ने सिंगापुर जाकर के किडनी ट्रांसप्लांट कराया था और उसके बाद वो घर आए, बिल्कुल दुरुस्त थे, delhi रहने लगे। लालू यादव के खिलाफ एकाएक वारंट जारी किया गया। दूसरा मामला सामने आया, लैंड फॉर जॉब का मामला। इस मामले में लालू ने अपनी पत्नी राबड़ी देवी, बड़ी बेटी मीसा भारती, बेटा तेजस्वी यादव, इन सब के साथ 16 लोगों को एक्यूज बनवा दिया है। इसमें उनके कभी सेक्रेटरी रहे भोला यादव हैं, कहते हैं कि भोला यादव ने ही सब पोल खोल दी है, लालू के पूरी कलंक कथा cbi को बता दी है। कमाल की बात यह देखिए कि लालू उस समय व्हील चेयर पर आए, अदालत में पेश हुए लालू तो ड्रामा किया व्हील चेयर पर आने का कि वो बिल्कुल परेशान है, बीमार है, ताकि उन्हें cbi कोर्ट जेल ना भेज दे, ईडी उन्हें जेल ना भेज दे। व्हील चेयर पर आकर अपने आप को विक्टिम बताया और फिर कुछ ही दिनों बाद कहा कि प्रधानमंत्री को हम ठीक कर देंगे, हम अब ठीक हो चुके हो। तो सवाल यह है कि इतने दुरुस्त, इतने तंदुरुस्त laluprasadyadav सुप्रीम कोर्ट में जब cbi ने कहा कि इनका बेल कैंसिल करिए तो सिब्बल के साथ ये क्या करने आए? कपिल सिब्बल ने सुप्रीम कोर्ट में दलील दी कि उनका मुवक्किल गंभीर रूप से बीमार है, वो अभी अभी किडनी ट्रांसप्लांट कराने या करा करके आया है और ऐसे में cbi उसे जेल भेज रही है, भेजना चाहती। सिब्बल के अलावा कोई दूसरा वकील होता तो सुप्रीम कोर्ट में उसकी एक नहीं चलती। ये तमाम तस्वीरें जो बैडमिंटन खेलते लालू की तस्वीर है, जो उनका बरबोलापन पटना में है, वो बरबोलापन खास करके अब जब लालू यादव का बार बार दिखता है, वो ड्रामेबाजी व्हील चेयर पर आना, ये सब साक्ष्य थे कि सुप्रीम कोर्ट तुरंत कहती कि हाँ लालू यादव को अरेस्ट कर लिया जाए। इसलिए क्योंकि सजा तो सजा है, लालू को सजा तो भुगतनी पड़ेगी, लेकिन सिब्बल साथ हैं तो उनकी गिड़गिड़ाहट काम आई। कमाल ये है कि कोर्ट के अंदर गिड़गिड़ाते रहे कि वो बीमार हैं, किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है, उन्हें छोड़ दिया जाए, उन्हें अभी जेल ना भेजा जाए। मामला सितंबर के दूसरे वीक तक टल चुका हुआ है, लेकिन लालू कोर्ट के अंदर गिड़गिड़ा रहे थे, फिर कोर्ट के बाहर पॉलिटिकली क्या ताल ठोक रहे हैं। लगातार वो भारत के प्रधानमंत्री को देख लेने और फिर नरेटी दबा देने की बात कर क्या अपने वर्ग के लोगों को प्रवोक कर रहे हैं कि मौका मिले तो प्रधानमंत्री के नरेटी पर चढ़ जाओ।
बम्बई में narendra modi के नट्टी पर चढ़ने जा रहे हैं हम लोग आज का दिन। narendra modi के नट्टी पर पकड़े हुए हैं एकदम हटाना है।
लालू की इस राजनीति को MEDIA इस रूप में क्यों दिखा रहा? क्या यह सिंपल पॉलिटिकल मामला है या एक बड़ा षड्यंत्र? इस देश में अदालत कुछ मैसेज भी देती है या फिर बस सब काम चलाओ है? कानून, न्याय सब कुछ क्या सिर्फ गरीबों के लिए है जो सुप्रीम कोर्ट नहीं पहुंच सके, अदालत नहीं पहुंच सके? लालू यादव जैसे लोगों के लिए कानून के कोई मायने नहीं है कि सजा होने के बाद भी वो छुट्टा घूमे और देश के प्रधानमंत्री को गरियाए और फिर कहे कि अभिव्यक्ति की आज़ादी है, और ये सिर्फ लालू गरिया नहीं रहे हैं, सीधे जान से मारने की एक तरह से धमकी दे रहे हैं। उम्मीद की जानी चाहिए कि सितंबर महीने में जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट आएगा तो लालू का यह वीडियो भी सुप्रीम कोर्ट में cbi दिखाएगी कि उन्होंने भारत के प्रधानमंत्री को जान से मारने की एक तरह से धमकी दी। नरेटी पर चढ़ देंगे, नरेटी दबा देंगे। इसका क्या अर्थ होता है देहाती भाषा में इसे साफ समझा जा सकता है। लेकिन यदि सिर्फ ये पॉलिटिकल मामला होता तो बात अलग थी। एक सजा याफ्ता अपराधी के द्वारा देश के प्रधानमंत्री को इस तरह से खुली चैलेंज के बाद भी उसका सुप्रीम कोर्ट में इस तरह से कवच मिल जाना लोगों को बेचैन करता है, इंसाफ की अदालत पर भरोसे को हिलाता है। उम्मीद की जानी चाहिए कि देश की सबसे बड़ी अदालत आम जनता के इस भाव को समझेगी। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।